अगर आपने मिस कर दिया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है जहां पर मैंने इन ब्रशेश की अन्बॉक्सिंग की है डिटेल्स वगर सब शेयर किया है सब ब्रशेश 16 पीसे पुरी डिटेल में दिखाए है कैसे दिखते है किस चीजों के लिए यूज किया जाता है अगर आपने मिस कर दिया है तो लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है जाके देखिए और येस आज ही वीडियो में में लुक करके बताऊंगी आपको कि ब्रशेश किस तरीके किसे हैं अच्छे से ब्लेंड करते हैं हमारे आई शैडो को आई शैडो को अच्छे से पिक करत है कि नहीं everything so let's get started so सबसे पहले अपने आई लिट पर कंसिलर अप्लाइ कर लेंगे जो कि मैंने अप्लाइ कर लिया है as you can see अच्छे से अब मैं इसको ब्लेंड कर रही हूं उसके बाद पालेट के लिए यहां पर मैंने वाटसप ब्यूटी को मौनसून डेजर पालेट लिया है यह इंटरनाशनल ब्रैंड है आप इनका पेचे काउट कर सकते हैं इंस्टाग्राम पर in case if interested to buy and yes they are highly pigmented उसके बाद सबसे पहला ब्रश मैं यह वाला ले रही हूं दो क सबसे पहले make sure करें अपने eye lid पे कोई creases ना हो and then eye makeup को start करें and yes काफी अच्छा है यह brush blend pack अच्छे से कर रहा है पिक अच्छे से shade किया था उसने so as you can see आपको जादा समझ में आएगा क्योंकि आप देख रहे हैं ठीक है so आप audience हो आपको जादा समझ में आएगा क्योंकि देखते हैं so यह कैसे पिक कर रहा है आप मुझे comment करके जरूर बताना आपको आज का यह eye makeup using this brushes कैसा लगा है and yes end में इसका review जरूर शेयर करूंगी उसके बाद मैंने यहाँ पर 09 brush लिया है जो कि यह भी एक eyeshadow brush है आप इस brush को use कर सकते हैं pack करने के लिए इस तरीके से shades को and blending के यह भी ठीक है चोड़े चोड़े parts पर यह helpful होता है उसके बाद मैंने next brush लिया है जो कि pencil brush है and इसको मैं यहाँ पर edges को blend करने के लिए यूज कर रही हूं क्योंकि हमें detail में work करना है अगर हमने यहाँ बहुत जादा बड़ा brush लिया होता तो यह पूरा spread हो जाता ठीक है eye makeup और re-intensify कर रही हूं ठीक है step by step जो हमने start में किया था वो सारी process हम अगीन कर रहे हैं यहाँ पर using that same brushes so in case if you are interested to buy their brushes link description box में होगी guys आप check out कर सकते हैं ठीक है and yeah अगर आप मुझे instagram पे follow नहीं कर रहे हैं तो go and follow me right now उसके बाद next 04 नंबर का brush लिया है जो की concealer brush है and yes synthetic hair है guys in brushes के and yeah wooden handle है as you can see काफी silky है तो इससे cut crease करके देखेंगे कि कैसा होता है so concealer मैंने ले लिया है and आप देख सकते किस तरही की cut crease हो रही है यहाँ पर वैसे तो मैं pro art का concealer brush यूज करती हूं हमेशा as you as you see always PF01 नंबर में जो की मेरा most favorite है and I don't know कि ये कैसा वह कर रहा है काफी हद तक तो अच्छा कर दिया है इसने काम and yeah उसके बाद यहाँ पर मैं again सबसे पहला जो brush लिया था उसे मैं blend कर रही हूं again and yes blending काफी अच्छे से हो रही है ऐसा नहीं की नहीं हो रही है and harsh नहीं है brushes यहां तक अभी तक brushes काफी अच्छे से blend किया है पिक कर रहे shades को quite good उसके बाद यहां पर मैं अभी shade को pack कर रही हूं so यहां के space को fill in करने के लिए यह चोटा सा brush ले रही हूं जो की number 10 है यह भी eyeshadow brush है यह detail में work करने के लिए काफी अच्छा है अगर कुछ space जो होती हमारी eye lid के उपर वहां तक हम पॉश नहीं सकते बड़े brushes के साथ तो यह चोटे detail brush जो होते है वो काफी helpful होते है and जब भी हम कोई creative सा look करते है तो यह जो detailer brushes होते है वो काफी useful होते है guys and यह वाला round shape blending brush है ठीक है जो की है number one as you can see क्योंकि यह pack होके है थोड़ा सा brush का जो थोड़ा सा brush का जो थोड़ा सा टेडा हो गया है वो automatically ठीक हो जाएगा इसके बाद यह eyeliner brush लिया है मैंने and यह थोड़ा सा ना like मेरे ना lower lashes पे poke हो रहा था तो मुझे यह वाला एक brush बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगाए क्योंकि यह इसका जो hair है brushes के यह थोड़ी से poki-poki थे so जो भी है मैं अपना honest review guys share कर रही हूँ बस बाकी सारे brush जितने भी मैंने use कि यह काफी अच्छे है थे बस यह अच्छा नहीं था उसके बाद यह काफी brush soft है इसके bristles blending बहुत smoothly है उसके बाद यह और एक pencil brush है जो की है number 11 ठीक है इसमें आपको two pencil brushes मिलते है guys तो यह 11 number था and उस के बाद fan brush के help से मैंने highlighter apply कर लिया है and यह बहुत ही cute and one of my favorite brush है यह पूरे 16 piece of set में and inner corners पे भी मैंने fan brush के help से apply किया and बहुत ही अच्छे सप्लाई हो गया था as you can see the pigmentation असके बाद sugar का मैंने यह sketch liner लिया है जो की waterproof है इसको मैं अप्लाई कर लूंगी ने very close to my lashes so guys अगर अभी तक follow नहीं किया तो go and follow me on instagram guys उसके बाद मैं ब्लेंड करके eyelashes को कर लूंगी and mascara apply कर लेंगे and यह बहुत ही ज़्याद अफॉरेबल सा मस्करा है blue heaven का but make sure आप जब इसको अप्लाई करे एकदम carefully carefully apply करे क्योंकि आपकी eyes में पोक हो सकता है इसके जो bristles है ठीक है वो काफ थोड़े से मुझे harsh लगे ठीक है तो be careful उसके बाद हीना है ना ब्यूटी की lashes ले रही हूं in case you are interested to buy उनका इंस्टाग्राम पर page है नूर है नेम इनका आप बाई कर सकते हो link mention कर दूंगी description box में and highlighter apply कर लेंगे cheeks के high point पे and बहुत ही अच्छा से apply हो गया highlighter बहुत अच्छ से apply हो भी गया है and yeah I'm really loving this brushes बस एक brush मुझे अच्छा नहीं लगा बाकी सारे brushes बहुत ही soft है अच्छे है but concealer के लिए जो brush था वो cut crease के लिए आप use नहीं कर पाओ के जादा क्योंकि precisely work करना होता है cut crease हमें and yeah बाकी सारे brushes बहुत अच्छे है in case if you're interested to buy I'll mention the link in the description box आप वहां से purchase कर सकते है and yeah thank you so much for watching till here so yeah if you're new to my channel don't forget to subscribe with bell icon and yeah I'll see you in my next brand new tutorial Instagram पो follow कर लो guys अगर अपी तक follow नहीं कर रहे हो और वीडियो अच्छी लगी helpful लगी हो आपको आज कर रिवीव वीडियो so go and subscribe with bell icon and like करना भूलो मत यार आप लोग लोग करना भूल जाते हो लोग अच्छा लगा हो तो like कर दो see you in my next brand new tutorial बाबाई